आज हम लोग फर्स्ट चैप्टर मतलब रिलेशंस एंड functions पढ़ेंगे, ठीक है। फंक्शन आपने क्लास 11th में भी पढ़ा हुआ है, जिसमें आपने रेंज और डोमेन, को डोमेन ये सारी चीज़ें पढ़ी होंगी, ठीक है। जो ट्वेल्थ का फर्स्ट चैप्टर है आपका, यहाँ पे रिलेशन से शुरू होता है, ठीक है। तो सबसे पहले कि अब रिलेशंस को समझिए कि भी मैथ्स में इस वर्ड रिलेशन का क्या यूज़ हो सकता है ना, या फिर एग्जैक्टली मतलब क्या है मैथमेटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो इसको मैं ऐसा समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको कि भाई सपोज आपकी कोचिंग में जैसा दो बैच चलता है ना, तो एक जैसा हो गया मान लो आ, कुछ रेगुलर के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, और कुछ हो गए आपके पास सपोज करो समर कोर्स के स्टूडेंट हैं, है ना, ठीक है, कुछ रेगुलर के स्टूडेंट्स थे, कुछ समर के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है ना। अब इसमें देखिए कि भाई सपोज करो रेगुलर वाले जो स्टूडेंट्स हैं उसके सेट को हमने पी एज्यूम कर लिया, ठीक है, और जो समर वाले हैं उसके स्टूडेंट्स के सेट को हमने क्यू एज्यूम कर लिया, ठीक है। तो अब अब जैसे आपने वो मल्टीप्लिकेशन समझा होगा, ठीक है, तो अब इसमें से मैंने ऐसा सपोज किया कि भी स्मॉल पी जो है ये इस सेट का एलिमेंट हो गया, ठीक है, और स्मॉल क्यू लिया वो इस सेट का एलिमेंट हो गया, ठीक है। तो अब देखो रिलेशंस को समझने की कोशिश करेंगे और फिर ये सीखेंगे कि डिफरेंट टाइप के रिलेशंस कैसे हो सकते हैं, देन उसको मैथमेटिक्स के लिहाज से पढ़ेंगे आप, है ना, ठीक है। तो एक एग्जांपल मैं आपको जैसा बता रहा हूँ कि भाई हमने पी क्यू लिया, ठीक है, तो पी क्यू मतलब एक एलिमेंट जो आपने लिया हुआ है वो कहाँ से लिया, रेगुलर वाले सेट से, और दूसरा जो हमने एलिमेंट लिया वो कहाँ से लिया, समर वाले सेट से, ठीक है। यहाँ तक सबके समझ आ रहे हैं। अब ये जो एलिमेंट हुआ ये आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा हुआ है, ये क्या हो जाएगा, ऐसा पी क्रॉस क्यू लिख सकते हैं, है ना। अब ये हम लिख रहे हैं कि भाई P Q, P is the element of set P and Q is the element of set Q. तो पी क्यू का जो हमने ये बनाया ये क्या हो गया, पी क्रॉस क्यू का एलिमेंट हो गया, ठीक है। अब ये लिखा हुआ है, अब मैं कह रहा हूं कि such that P is brother of Q, ठीक है। तो अब देखो ये एक रिलेशन हुआ कि भाई हमने दो डिफरेंट सेट्स लिए थे, दोनों डिफरेंट सेट से हमने दो अलग अलग एलिमेंट्स लिखे लाइक पी एंड क्यू। अब देखो यहाँ पे आप क्या कह रहे हो, P is brother of Q. अब देखिए जैसे मैं दूसरा एक लिख रहा हूं, है ना, फिर से लाइक पी क्यू लिया एलिमेंट ऑफ, ठीक है, और मैंने यहाँ पे ऐसा लिखा कि भाई P is sister of Q, ठीक है, ये एक डिफरेंट रिलेशन आ गया, ठीक है, समझ आ रहा है। फिर अगर मैंने ऐसा लिखा कि भाई पी क्यू, ठीक है, such that P is, ठीक है, मोर इंटेलिजेंट देन क्यू, ठीक है। तो यहाँ पे आप इन चीज़ों में क्या ऑब्जर्व कर रहे हो, इन सभी में देखिए कि दो डिफरेंट सेट्स, सेट्स आपने लिखे थे पी एंड क्यू, एक पी सेट का एलिमेंट था, दूसरा क्यू सेट का एलिमेंट था, और पी क्यू से रिलेटेड है, और ये तीन डिफरेंट रिलेशन मिल रहा है आपको, ये फर्स्ट रिलेशन मिला, ये सेकंड मिला, और ये क्या मिला, थर्ड रिलेशन मिला। तो मतलब यहाँ पे रिलेशन को हम लोग क्या करते हैं, आर से लिखते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि भाई जो पी क्यू आया is the element of this relation, ठीक है, यहाँ तक समझ आ रहा है, कोई डाउट है किसी को इसमें? ठीक है, देख लें पी क्यू क्या हो गया, element of R, and what is R ये, ये जो डिफरेंट टाइप के रिलेशंस थे जो हमने तीन अलग-अलग एग्जांपल्स दिए थे, ठीक है। तो यहाँ तक समझ आ रहा। तो इसको हमने आपको ये जैसा कि वो डेली लाइफ में देखते हैं वहाँ से एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश की है, ठीक है। अब इसको मैथमेटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखेंगे और इसको समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। यहाँ तक सबके समझ आ गया, गुड। तो अब यहाँ पे हम लोग कैसा लिख सकते हैं मैथ्स के लिए कि भी पी आर लिख दिया और क्यू लिख दिया, ठीक है। मतलब आप कह सकते हैं कि भाई P is related to Q, ठीक है, P is related to Q under the relation, under the relation R, ठीक है। और इस चीज को आप कैसा लिखोगे, ऐसा, मतलब अगर हमने ऐसा लिख दिया इसका मतलब क्या हो गया, P is related to Q under the relation R. यहाँ तक समझ आ रहा है सबको। तो देखो रिलेशंस की जहाँ तक बात थी तो क्या हुआ यहाँ पे समझ आया, दो डिफरेंट सेट्स लिए हमने, है ना, और वहाँ से क्या किया हमने, रिलेशन दिखाया। तो अलग-अलग बहुत सारे मैथमेटिकल रिलेशंस हो सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको एग्जांपल बताया। तो इस तरह से मैथमेटिक्स के रिलेशंस मिल सकते हैं, ठीक है। ये मैंने इस तरह के नॉर्मल जो, अ, ट्रेडिशनल मीनिंग होता रिलेशन का उसके हिसाब से मैंने एक चीज़ बताया था। अब उसको मैथमेटिक्स के हिसाब के, मैथमेटिक्स के लिहाज से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल वैसा ही रहेगा, ठीक है, जैसा इधर था, लेकिन अब ये क्या होगा, मैथमेटिकल रिलेशन हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ तक सबके समझ आ गया, कोई डाउट है किसी को इसमें? नहीं। तो देखो अब हम लोग डिफरेंट टाइप्स के रिलेशंस पढ़ेंगे जो मैथ्स के अंदर लिख सकते हैं जिसको आप, है ना, ठीक है। अब उस डिफरेंट टाइप्स के रिलेशन में हम कोई भी, अ, जो हम लोग नॉर्मल लाइफ में यूज करते हैं वो रिलेशंस भी आएगा और उसको भी उस एग्जाम्पल में हम फिट कर सकते हैं, वो आप देखोगे अभी, ठीक है। तो अब देखो नेक्स्ट हम लोग क्या पढ़ेंगे, डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिलेशंस, ठीक है। तो यहाँ तक समझ आ गया सबको, मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं है। अब देखिए टाइप्स ऑफ रिलेशन में सबसे पहला जो डेफिनेशन हम लोग पढ़ते हैं, जो सबसे पहला टाइप पढ़ेंगे, है ना, उसको कहते हैं हम एम्प्टी रिलेशन। एम्प्टी रिलेशन, ठीक है। अब इसमें देखिए कई जगहों पे इसको वॉइड रिलेशन भी कह सकते हैं, आप कहते हैं, है ना, ठीक है। अब यहाँ पे समझना कि सपोज हमने एक रिलेशन आर लिखा हुआ, जहाँ पे मैं कैपिटल आर यूज करूँगा मतलब समझिए मैं रिलेशन दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, अब इसको हम लोग कैसा लिखते हैं, देखना ध्यान से समझना, फिर मैं इसको एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। ये एम्प्टी सेट लिखते हैं आप ऐसा, है ना, क्लास इलेवेंथ में हमने पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इसको पहले मैं स्टेटमेंट लिखा रहा हूँ, फिर मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप ऐसा लिखना कि अ रिलेशन आर, ठीक है, एक रिलेशन लिख दिया हमने, a relation R in a set A, in a set A, मतलब ए इंटू ए लिखा हुआ है, मतलब सेट ए में, मतलब फर्स्ट टर्म जो जैसा आप यहाँ पे, अ, पहले हमने लिखा था पी क्यू, मतलब ये भी ए से ही निकल के आएगा सेट से, और ये भी सेट ए से ही निकल के आएगा, ठीक है। In a set A is called empty relation, ठीक है, is called empty relation if, if no element, if no element of A, if no element of A is related to, related to any element of A, ठीक है, समझ आ रहा है? तो देखो ये ऐसा हमने लिखा था कि भाई ये रिलेशन जो है ये ऐसा लिखा हुआ है, तो रिलेशन क्या हो गया, ए से ए के लिए कोई भी जो हमारा वो रिलेशन है आर के अकॉर्डिंग वो वैलिड नहीं होता है, तो आप किसको क्या कहोगे, एम्प्टी रिलेशन। यहाँ तक समझ आ रहा है? अब देखो इसको नोट कर लीजिए, मैं कुछ एग्जांपल दे रहा हूँ, वहाँ से आप सीख पाएँगे इसको, ठीक है। यहाँ तक समझ आया सबको? वेरी गुड, इसको नोट कर लीजिए। अभी हमने क्या पढ़ा कि एम्प्टी रिलेशन होता क्या है, सिंपल डेफिनेशन जो आप पढ़ रहे हो उसको लिखिए, ठीक है। देखो अभी फर्स्ट क्लास है जैसे रिलेशंस के अंदर है ना, तो अभी हम एनसीईआरटी लेवल की वो पढ़ाई करेंगे। नेक्स्ट क्लास में फिर सेम टॉपिक से जो जेई के लिए या जो एडवांस के लिए इंपॉर्टेंट चीज होगी वो पढ़ाया जाएगा आपको, ठीक है। तो इसको फटाफट नोट करें आप, है ना। देखिए अब मैं जैसा एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ जहाँ से आप इसको सीख पाएँगे, समझ पाएँगे कि क्या है ये, है ना, ठीक है। देखिए अब जैसे मैं आपको कह रहा हूँ कि सपोज एक सेट ए लिख लो आप, है ना, ये ऐसा है three four five six seven eight, ठीक है। क्या लिखा हमने, एक सेट ए लिख लिया है ना, उसमें क्या है, जो एलिमेंट्स हैं these are three four five six seven eight. यहां तक समझ आ रहा है सबको? अब मैं यहां पे जो एक रिलेशन डिफाइन कर रहा हूं वो समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। अब इसमें हमने लिखा हुआ है, देखो, ठीक है, such that A plus B is 50। देखो ध्यान से समझना। अब देखो एक सेट ए लिया जो गिवन है आपके पास, जो इंफॉर्मेशन है, और जो रिलेशन डिफाइन कर रहे हैं वो ए बी के लिए, ठीक है ना। अब यहाँ पे जैसे हमने ए बी मतलब ए फर्स्ट भी ए का सेट ए का एलिमेंट होगा और बी भी क्या होगा, सेट ए, ए का एलिमेंट होगा, क्योंकि हम लोग क्या कह रहे हैं, जो हम लोग एम्प्टी रिलेशन को डिफाइन कर रहे हैं इन अ सेट ए, ये ध्यान दीजिएगा इन अ सेट ए, तो मतलब ये जो दोनों एलिमेंट्स होंगे यहाँ पे ये ए से निकल के आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो यार कि भी इस सेट ए के लिए कोई भी दो एलिमेंट्स ऐसे मिल रहे हैं जिनको आपको ऐड करोगे तो 50 मिलेगा, मेरे ख्याल से नहीं। अब हाईएस्ट जो नंबर है सेवन प्लस एट करोगे तो भी आपको 15 मिलता है, मतलब इन सिक्स एलिमेंट्स में से कोई भी दो ऐसा नहीं है जिसको आप सम करते हो तो आपको 50 मिलेगा। It means आप क्या कह सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हम देख सकते हैं ना ये कैसा लिखा हुआ है। It means कि आप ऐसा कह सकते हैं कि R does not contain any element, R does not contain any element of A into A लिख सकते हैं? यहाँ तक समझ आ रहा है? इट मींस कि R is a empty space. समझ आए? यहाँ पे आर क्या हो गया? एम्प्टी सेट लिख सकते हैं। तो देखो एम्प्टी रिलेशन क्या हो गया, समझ आया? कोई डाउट है किसी को? तो देखो आर यहाँ पे एम्प्टी सेट हो गया, इट मींस कि R is the empty relation on A. तो फाइनल कैलकुलेशन क्या हुआ कि यहाँ पे जो आर डिफाइन किया हुआ था ये क्या हो गया, it is the empty relation on A. ठीक है, तो जैसा अभी आपने डेफिनेशन में भी पढ़ा हुआ था, ठीक है ना, कि भाई आपने यहाँ देखा था कि a relation R in a set A is called empty relation if no element of A is related to any element of A, जिसको मैथमेटिकल फॉर्मूले में आपने इस तरह से लिखा हुआ है। ठीक है, यहाँ तक सबके समझ आ गया? लिख लें इसको, नोट कर लीजिए आप, फटाफट नोट करें। गुड। अब दूसरा जो हम लोग पढ़ेंगे वो क्या है, यूनिवर्सल रिलेशन। यहाँ तक सबके समझ आ गया? गुड। अब जो सेकंड टाइप का रिलेशन है वो आप पढ़ोगे क्या, लिख लीजिए, यूनिवर्सल रिलेशन। पहला क्या था, एम्प्टी रिलेशन, वो आपके समझ आ गया। अब लिखिए, देखिए इफ लिख लें आप चाहे तो लिखें इसको, if each element, if each element of A is related to, related to every element of A, ठीक है, तो क्या लिखा आपने कि a relation R is, uh, a relation R in a set A is called universal relation if, ये मेन पॉइंट क्या हो गया, if each element of A is related to every element of A। ठीक है, तो इसको क्लियरली हम लोग ऐसा लिख सकते हैं, ये आ जाएगा। ठीक है, मतलब ए के, ए का जो भी एलिमेंट है वो एक ही एलिमेंट से रिलेटेड होगा इस गिवन रिलेशन के लिए। तो यहाँ पे आर को क्या कहेंगे आप, ठीक है, यहाँ तक समझ आ गया सबको। अब इसको मैं एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, फिर से आप लिख लीजिए, कोई एक सेट पकड़िए। Suppose set A is one two three four five six seven eight nine, ऐसा है। ठीक है ना। अब यहाँ पे जो मैं रिलेशन को डिफाइन कर रहा हूँ, है ना, वो ऐसा लिखा हुआ है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे हमने क्या लिखा, ये। अब यहाँ पे देखो, इसमें कोई भी दो एलिमेंट पकड़ लो, उन दोनों का सम क्या होगा, या तो टू होगा या तो टू से ज्यादा होगा, वो बहुत क्लियर है, यहाँ पे देख लीजिए आप। ठीक है, देख सकते यहाँ तक समझ आ रहा है। तो मतलब आप यहाँ पे क्या कह सकते हैं, जो रिलेशन है वो सभी के लिए वैलिड है। ठीक है ना, तो सभी के लिए वैलिड है, मतलब इस रिलेशन को हम क्या कहेंगे यहाँ पे कि R is universal relation on set A. तो देखो आर ये डिफरेंट था, इसको किसी भी अलग दूसरे सेट के लिए भी डिफाइन किया जा सकता है। ठीक है ना, आर को किसी दूसरे, अ, भी सेट के लिए भी डिफाइन कर सकते हैं हम लोग, लेकिन अब ये डिपेंड करेगा कि ये एम्प्टी है या यूनिवर्सल है, उस सेट पे डिपेंड करेगा। जैसे इस सेट के लिए ये गिवन are क्या हो गया, यूनिवर्सल हो गया। लास्ट टाइम जो हमने रिलेशन डिफाइन किया था, ठीक है, अब लास्ट टाइम जो ए लिखा हुआ था हमने, तो वो पर्टिकुलर आर ए के लिए क्या था, एम्प्टी था। मे बी कि किसी दूसरे के लिए क्या हो जाएगा, वो नॉन एम्प्टी होगा। ठीक है ना, तो यहाँ तक सबके समझ आ रहा है। तो देखो, अ, एम्प्टी रिलेशन क्या होता है सबके समझ आ गया। ठीक है, नेक्स्ट क्या आपने पढ़ा, यूनिवर्सल रिलेशन क्या होता है, ये आपको समझ आ गया। अब इसको फटाफट नोट करें। अब थर्ड लिखिए, फटाफट नोट करें।
देखिए अब इसको डिफाइन करें, लिख लें, a relation R, a relation R on a set, on a set A is said to be, is said to be reflexive, reflexive if every element of, every element of A is, uh, related to itself, related to itself. ठीक है, अब देखो इसको कैसा लिख सकते हैं हम लोग कि भाई मैथमेटिकली अगर लिखने को ये स्टेटमेंट हो गया, डेफिनेशन हो गया, ठीक है, रिफ्लेक्सिव रिलेशन का relation R on a set A, देखो फिर से एक रिलेशन आ रहा है और किसी एक सेट ए की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। तो if relation R on a set A is said to be, a relation R on a set A is said to be reflexive if every element of A is related to itself. ठीक है, तो देखो मैथमेटिकली इसको कैसा लिख सकते हैं। अब देखो ए ए क्यों लिखा, क्योंकि डेफिनेशन में लिखा हुआ है कि कोई भी एलिमेंट और उसके साथ ही रिलेशन शो कर रहा है, ठीक है ना। तो देखिए, ठीक है, अब इसको देखिए, अब देखो दोनों सेम, सेम एलिमेंट को शो कर रहा है और वो क्या है उस रिलेशन का, ठीक है ना, आर का एलिमेंट हो गया फॉर एवरी ए, ठीक है, फिर A is the element of set A, ठीक है, जहाँ तक समझ आ रहा है। फिर इसको भी मैं एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब ऐसा समझिए आप कि भी कोई एक सेट ले लो ए, ठीक है ना। अब ये सपोज करो कुछ है, आ, कुछ, कुछ भी लिख लीजिए आप कि भाई लाइक, आप लिख लो ए बी, या आप ए से कंफ्यूज हो जाएँगे क्योंकि ए बी हमने लिखा हुआ है, है ना। इसको आप लिख लीजिए पी क्यू आर, ठीक है। अब हमने एक सेट ए लिया, ठीक है, यहाँ तक समझ आ रहा है। अब हम आर लिख रहे हैं, ठीक है। अब आर को हमने लिख दिया सपोज, फिर ए से नहीं लिख सकते, अब पी लिया हुआ हमने, ठीक है, अब देखिए, देखना ध्यान से समझना। अब ये लिखिए, अब इसमें देखिए कि क्या यहाँ पे ए रिफ्लेक्सिव है। देखना आप कहोगे आर आपने बिल्कुल अलग तरीके से लिखा, तो ये आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा हुआ होगा, सेट थ्योरी में भी आप पढ़ते थे, फंक्शन के आसपास भी पढ़ा होगा, है ना। तो कि भी कभी भी आप एक फंक्शन को, एक सेट को कैसा लिख सकते थे, ठीक है, वो अलग अलग फॉर्म होता था ना यार, एक बार वो टेबुलर फॉर्म होता था, वो फिर क्या होता था, रोस्टर फॉर्म होता था, है ना। तो देख लीजिए, तो यहाँ पे क्या हो गया, सारे पेयर्स लिखे हुए हैं रिलेशंस के, है ना। यहाँ तक समझ आ रहा है। अब देखो कि क्या ये इस डेफिनेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, देखिए ध्यान से समझिए। अब देखना यहाँ पे क्या कह रहा है, ईच एंड एवरी एलिमेंट, तो देखो यहाँ पे तीन ही एलिमेंट है और ये खुद से रिलेटेड है क्या, तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, तो तीनों एलिमेंट क्या हो गया, खुद से रिलेटेड है। इट मीन्स कि आप यहाँ पे कह सकते कि भाई यहाँ पे क्या हो गया, R is reflexive relation on A, R is reflexive relation on A. क्यों भाई, क्योंकि इनके सभी एलिमेंट खुद से रिलेटेड थे अकॉर्डिंग टू दिस रिलेशन। यहां तक समझ आ रहा है, कोई डाउट है किसी को इसमें? नहीं, लिख सकते हैं ना, देख लीजिए। अब इसको नोट कर लें। तो फर्स्ट आपने पढ़ लिया empty relation, then, uh, universal relation, then reflexive relation. अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे symmetric relation, then transitive, then आप सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है इक्विवेलेंस रिलेशन, वो हम पढ़ पाएंगे, जो आपके आगे के मैथमेटिक्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। ठीक है, तो यहां तक फटाफट नोट करें इसको, फिर हम लोग नेक्स्ट सिमेट्रिक रिलेशन पढ़ेंगे। ठीक है, नोट कर लिया, आगे बढ़ें, कर लीजिए फटाफट करिए। ठीक है, अब आ जा रहे हैं हम लोग किस पे, सिमेट्रिक पे। ठीक है, फोर्थ क्या हो गया, सिमेट्रिक, सिमेट्रिक रिलेशन। ठीक है ना। अब देखना ध्यान से समझना कि सिमेट्रिक रिलेशन में क्या होगा। पहले आप डेफिनेशन लिख लो, ठीक है, देन उसको मैथमेटिकली मैं आपको समझाता हूं, है ना, देन उसके बाद आपको समझ आएगा फिर क्या है। लिखिए, अब इसको ऐसा समझ लो कि सिमेट्रिक लिखना है। अब जैसे दो एलिमेंट हमने लिया, ए वन ए टू, ठीक है ना, दो डिफरेंट एलिमेंट लिए, ए वन ए टू, ठीक है, तो ये इस रिलेशन को डिफाइन करने के लिए हम लोग लिख रहे हैं, ठीक है ना। Implies that, implies that A2 A1 is element of R, ठीक है, for all A1 A2, ठीक है, of all A1 A2, ठीक है। अब ध्यान से समझिएगा कि भाई यहाँ पे A1 A2 मतलब ये डिफरेंट दो अलग-अलग एलिमेंट्स को शो कर रहा है, किसके, A के, ठीक है ना, ये A के दो अलग-अलग एलिमेंट्स को शो कर रहा है, ठीक है। तो अगर वहाँ पे देखना, ध्यान से समझना कि अगर वहाँ पे एक ऐसा वो अरेंजमेंट बनता है, ठीक है, मतलब इसको और भी मैथमेटिकली आप ऐसा भी लिख सकते कि भैया A1 A2 से जैसा रिलेट हो रहा था, ठीक है, वो क्या होगा, बिल्कुल सेम तरीके से A1 से भी रिलेट होगा, ठीक है। और अगर ऐसा होता है तभी ये वो क्या होगा, सिमेट्रिक होगा, ठीक है। तो जो देखो रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक में क्या डिफरेंस आया समझ आ रहा है, वहाँ पे सेम एलिमेंट का वो इमेज बनना था, यहाँ पे क्या हो गया, दो कोई भी एलिमेंट हमने लिया हुआ है गिवन सेट से, ठीक है, तो जो उल्टा वो रिलेशन है वो भी वैलिड होना, ठीक है, तब ये क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक हो जाएगा, ठीक है। देख लीजिए, इसको नोट करिए फटाफट, देखिए जल्दी नोट कर लीजिए। देखो अब मैं एक एग्जांपल से इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब लिखिए, सपोज हमने एक फिर से एक एलिमेंट ए ले लिया, it is 1 2 3 4, ठीक है। अब ये एलिमेंट हो गया है ना, ये सारे एलिमेंट्स हो गए तुम्हारे उस सेट ए का, ठीक है। अब जो यहाँ पे हमने, अ, रिलेशन जो यूज किया हुआ है, देखना, देखिए हमने जो यहाँ पे रिलेशन लिखा हुआ है इस एग्जाम्पल के लिए, देखिएगा R one it is 1 3, One four, three one, two two and four one. ठीक है, देखो हमने क्या लिखा हुआ है, one three, one four, three one, two two and four one. अब यहाँ पे आप देखिए, इसको चेक करिए कि ये सिमेट्रिक है कि नहीं है। तो सिमेट्रिक के लिए क्या था, कोई भी जैसे ए वन ए टू है तो वो ए टू ए वन भी दिखना चाहिए आपको, तो वन थ्री है, ठीक है ना। तो देखना वन थ्री है तो कहीं पे थ्री वन है, देखो ये लिख सकते। अब देखो जैसे वन फोर है तो फोर वन भी होना चाहिए, ठीक है। वन थ्री है तो क्या होना चाहिए, फोर वन भी होना चाहिए, वो दिख रहा है आपको, ठीक है। और लिखिए, देखिए टू टू तो है ही, टू टू, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिख रहा है कि यहाँ पे क्या हो गया कि भाई जो एलिमेंट्स मतलब ए वन ए टू और ए टू ए वन वो सभी वैलिड था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह सकते हैं आप, लिखिए, तो मतलब आर वन क्या हो गया, सिमेट्रिक हो गया, लिख सकते हैं ना। समझ आ गया, कोई डाउट है किसी को इसमें? नहीं। चलिए अब नेक्स्ट लिखिए। तो आपने क्या क्या पढ़ लिया, एम्प्टी रिलेशन पढ़ लिया, यूनिवर्सल रिलेशन पढ़ लिया, ठीक है ना। फिर क्या पढ़ा, रिफ्लेक्सिव पढ़ लिया, सिमेट्रिक पढ़ लिया, अब एक ट्रांजिटिव पढ़ लें आप, ठीक है। इसको नोट कर लिया सबने, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट लिखिए आप ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव रिलेशन, ठीक है। अब देखिए ट्रांजिटिव रिलेशन को कैसे डिफाइन करेंगे हम लोग, है ना। बहुत सिंपल है, देखा, देखना ध्यान से समझने की कोशिश करना आप इसको, ठीक है। If A one A two element of R and A two A three is element of R, ठीक है, यहां तक लिखा हुआ है। अब इसमें क्या होना चाहिए, इम्प्लाइज that, देखो ट्रांजिशन मतलब ट्रांजिटिव मतलब ट्रांजिशन दिखना चाहिए, A one A two A two A three, तो क्या होना चाहिए, ए वन ए थ्रू का भी ए थ्री का भी पेयर बनना चाहिए इस गिवन रिलेशन के लिए, तो वो क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव रिलेशन हो जाएगा, ठीक है। A one A two element of R, A two A three element of R, R यहाँ पे कौन है, वही रिलेशन जिसकी बात कर रहे हैं, जिसको हमें ट्रांजिटिव बनाना है इस, अ, पर्टिकुलर डेफिनेशन के लिए। तो अगर ये क्या होना चाहिए, देखो A one A three, A one A three, अगर ये भी एलिमेंट ऑफ आर हो गया, then आप क्या कह सकते, लिख लीजिए फटाफट, इसको नोट करते जाएं।
ठीक है, तो अब यहाँ पे आप क्या कह सकते हैं, अगर ऐसा होता है A one A two element of R, A two A three element of R, और ए वन ए थ्री भी अगर एलिमेंट ऑफ आर हो जाता तो आप क्या कह सकते हैं, R is transitive relation on A, R is transitive relation on A. ठीक है, तो ए ऐसा क्यों कहा, R is transitive relation on A, क्योंकि यहाँ पे हमने ये दिखाया हुआ है कि ए वन ए टू जो है is the element of A, A one A two क्या हो गया, is the element of A. कोई डाउट है किसी को? नहीं। लिख सकते A one A two A three भी आ जाएगा यहाँ पे ना। देखिए ए वन ए टू और ए थ्री ये तीनों क्या हो गया, A one A two A three ये तीनों क्या हो गया, एलिमेंट ऑफ ए हो गया। लिख सकते, यहाँ तक समझ आया? कोई डाउट है किसी को इसमें? नहीं। इसको फटाफट नोट कर लीजिए आप। अब देखिए इसको फिर से अगर ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे तीनों में, देखो अब आपने क्या क्या लिखा था, देखना ध्यान से समझना यार। आपने सबसे पहले क्या पढ़ा, एम्प्टी, देन क्या पढ़ लिया, यूनिवर्सल, देन क्या पढ़ा, रिफ्लेक्सिव, ठीक है, देन क्या, सिमेट्रिक, ठीक है, और लास्ट में अभी क्या पढ़ा है, ट्रांजिटिव। अब की पॉइंट्स क्या क्या याद रखने हैं आपको, देखना एम्प्टी में क्या होगा, उस पर्टिकुलर सेट ए के लिए अगर आर गिवन है, इसका कोई भी आ, मतलब किसी भी एलिमेंट के पेयर के लिए क्या होगा, आर वैलिड नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, एम्प्टी। अगर सभी के लिए वैलिड है तो क्या हो जाएगा, यूनिवर्सल। अब देखो रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव में क्या था, देखना एक चीज उसमें ध्यान नोट करने की जरूरत है कि यहाँ पे ए एलिमेंट ऑफ ए लिखा होगा और ए एवरी होना चाहिए, मतलब ए के सभी एलिमेंट के लिए जो मैं कंडीशन दे रहा हूं वो वैलिड होना चाहिए, है ना, और एवरी एलिमेंट ऑफ ए। और वो कंडीशन क्या था कि जो ए ए होना चाहिए ये रिलेशन का एलिमेंट होना चाहिए, समझ आ रहा है? तो, तो यहाँ पे एवरी की बात कर रहे हैं, लेकिन जब आप सिमेट्रिक में आए होंगे, ठीक है ना, तो सिमेट्रिक में देखेंगे आप यहाँ पे क्या है, ए वन, ठीक है ना, ए वन और ए टू के लिए हमने लिखा होगा, ठीक है, तो ए वन ए टू अगर है तो क्या होना चाहिए, ए टू ए वन को भी उस गिवन रिलेशन का एलिमेंट होना चाहिए, ठीक है। तो यहां पे जो कंडीशन लिखते हैं कि A one A two is the element of R, is, uh, is the element of A, it means कि भाई सभी एलिमेंट के लिए होना जरूरी नहीं है, मतलब जो भी रिलेशन में पेयर अवेलेबल है उसका ये सेकंड जरूर उस सेट में अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखना क्या बेसिक डिफरेंस आ रहा था, समझ आ रहा। यहाँ पे ईच एंड एवरी एलिमेंट की बात कर रहे थे हम लोग, यहाँ पे क्या हो गया, जिस दो एलिमेंट के लिए पेयर बना है उसका ये उल्टा ये अवेलेबल होना चाहिए, तो वो क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक हो जाएगा। वैसे ही ट्रांजिटिव में देखिएगा कि जैसे ए वन ए टू, ठीक है, और अगर इससे मिलता हुआ कोई A two A three available है, अगर ये पेयर बन रहा है कहीं पे, है ना, तुम्हारे आर के सेट में, किसके सेट में, आर के सेट में, तो देखो, देखना ध्यान से समझना, अभी जैसा हमने लिखा हुआ है, तो ए वन ए थ्री इसका भी वहां पे सेट, अ, पेयर अवेलेबल होना चाहिए, ए वन ए थ्री होना चाहिए, और अगर ऐसा है तो क्या हो जाएगा, ये रिलेशन सेट ए के लिए ट्रांजिटिव हो जाएगा, ठीक है, समझ आ रहा है सबको। अब देखना यहाँ पे भी हम लोग क्या लिखते हैं, A one A two as well as A three, ये सभी क्या हो गए, एलिमेंट ऑफ ए हो गए। मतलब यहाँ पे ए के सारे एलिमेंट्स के लिए ये जरूरी नहीं है, मतलब जिन एलिमेंट्स के लिए ये चीजें, मतलब एक दो पेयर ऐसा बन रहा है, जैसे ए वन ए टू फिर A two A three, then इन दोनों को मिला करके, मतलब वन और मतलब ए वन और ए थ्री को मिला करके एक पेयर बनना चाहिए आर के सेट में, तो ये क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो आपने क्लियरली समझ लिया कि भाई एम्प्टी क्या होता है, यूनिवर्सल क्या होता है, रिफ्लेक्सिव क्या होता है, सिमेट्रिक क्या होता है, ट्रांजिटिव क्या होता है। देखो इससे जेई के अंदर डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं मिलने, ठीक है, लेकिन इसका अंडरस्टैंडिंग जो है बहुत जरूरी है, क्योंकि इसके बाद आप फंक्शन सीख पाते हैं, है ना, और फंक्शन से बहुत सारे डायरेक्ट क्वेश्चन आपको कॉम्पिटेटिव में मिलेंगे, है ना। तो आज की क्लास तो वो क्या है, टोटली वो एनसीईआरटी बेस्ड है, जो स्कूल एग्जामिनेशन वो उसके लिए काम आएगा, और कॉम्पिटेटिव के लिहाज से मैं बात करूं तो ये फाउंडेशन है, ठीक है। अगर आपने रिलेशंस और ये बेसिक functions ठीक से समझ लिया, उसके बाद फिर जो नेक्स्ट क्लास अप-, अपनी होगी जो जेई के लिए होगा, तो आपको बहुत वो आसानी होगी, मतलब आप बहुत कंफर्टेबल फील करेंगे, क्योंकि आपको सारे बेसिक मतलब जितने टर्म्स हम यूज कर रहे होंगे उसका जो भी कॉन्सेप्ट है वो आपको पता है, ठीक है। तो यहां तक नोट कर लीजिए, आप इसको लिख लीजिए। अब आ जाइए फाइनली इक्विवेलेंस रिलेशन, ठीक है, इक्विवेलेंस रिलेशन। आपने अगर ठीक से सिमेट्रिक और ये रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव समझ लिया तो इसमें कुछ भी नहीं है, ये आप फटाफट कर लेंगे, ठीक है। अब लिखिए अ रिलेशन आर, नोट करिए, a relation R in a set A, a relation R in a set A is said to be an equivalence relation. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, a relation R in a set A is said to be an equivalence relation if R is, if R is reflexive symmetric, symmetric and transitive, and transitive, ठीक है। मतलब सेट ए में अगर कोई रिलेशन एक साथ रिफ्लेक्सिव भी हो, सिमेट्रिक भी हो एंड ट्रांजिटिव भी हो, तभी वो रिलेशन क्या हो जाएगा, इक्विवेलेंस रिलेशन कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक सबके समझ आ रहा है, कोई डाउट है किसी को? नहीं। तो अब देखो इसको फटाफट नोट कर लो, अब इसके बाद हम कुछ प्रॉब्लम्स करेंगे, है ना, ठीक है। लिखिए फटाफट, नोट कर लीजिए इसको। अब लिखिए, नोट कर लिया सबने। अब कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करिए, आपको मैं समय दूँगा सॉल्व करने के लिए। अब फर्स्ट एग्जाम्पल लिखिए, सपोज एक, ये एनसीईआरटी में भी है ये प्रॉब्लम। सपोज एक सेट हमने आपको एक्स दिया, one two three four five six seven eight nine, ठीक है। अब इस सेट एक्स पे, मतलब एक्स के लिए हमने एक रिलेशन को ऐसा डिफाइन किया हुआ है, R one equals to X Y such that x minus y is divisible by 3, divisible by 3. एक दूसरा relation and another relation on set x is R2, ठीक है। अब R2 को क्या लिखा हुआ है हमने, xy, लिखिए, such that xy is subset of 1 4 7, ठीक है। Show that R1 equals to R2, ये प्रूव करना है तुम्हें, ठीक है। सब लोग सॉल्व करिए, मैंने आपको समय दिया हुआ है दो मिनट का, फटाफट सॉल्व करिए।
लिख लिया यहाँ तक। इसमें और कंडीशंस दिए हुए हैं, आपने यहाँ तक लिखा prove that R one equals to R two, ठीक है ना। अब इसमें लिख दीजिए, एक ये दिया है कंडीशन आर टू के लिए, आर वन तो आपने लिख लिया हुआ था, आर टू के लिए लिख लीजिए वन फोर सेवन और X Y subset of two five eight, ठीक है, और, और X Y is subset of three six nine, ठीक है, ये दिया हुआ, अब इसको सॉल्व करिए। देखो अब इसको सॉल्व करने का, देखो, अ, लॉजिकली तो दिमाग में सॉल्व कर सकते हैं, चलो ठीक है, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ठीक से लिखना पड़ेगा, है ना, कि क्या स्टेप्स होने चाहिए, कहाँ से शुरू करेंगे। तो R one equals to R two prove करना है हमें, ठीक है ना। तो R one equals to R two prove करने का एक, अ, बेस्ट तरीका क्या हो सकता है कि आप ये प्रूव कर दो कि R one is subset of R two and R two is subset of R one. अगर आपने ऐसा प्रूव कर दिया, it means कि R one R two exactly equal है, तभी ऐसा हो सकता कि अगर इक्वल नहीं होगा तो आर वन आर टू का सबसेट हो सकता, तो आर टू आर वन का तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, कुछ एलिमेंट तो बच जाएगा, ठीक है। और अगर ऐसा हो रहा है तो इसका मतलब आप क्या कह सकते हैं कि यस आर वन इक्वल्स टू क्या है, आर टू है, ठीक है। अब इस पैटर्न पे आप इसको स्टार्ट करें। देखिए अब ये प्रूव करना है तो आप दो कोई भी एलिमेंट एज्यूम कर लो, है ना। तो हमने ऐसा एज्यूम किया कि सपोज एक्स वाई, ठीक है, अब ये क्या हो गया, एलिमेंट ऑफ आर वन, ये हमारे पास दिया हुआ है आर वन के लिए। अब आर वन को क्या कह रहा है कि आर वन देखना, आर वन के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है जो रिलेशन है वो क्या कह रहा है देखना, x minus y is divisible by three, x minus y is divisible by three, ठीक है। मतलब क्या होना चाहिए, x minus Y को यहाँ पे, ठीक है, मल्टीपल ऑफ थ्री होना चाहिए, ठीक है ना। यहाँ पे x minus Y को मल्टीपल ऑफ थ्री होना चाहिए, ठीक है। तो अब इसको चेक करिए, अब इसमें कहां कहां ऐसा मिल रहा है, देखो तो देखिए यहाँ पे आपको ऐसा मिल जाएगा कि जो x है, देखना ध्यान से समझना, जो एक्स वाई है वो कौन से सेट से होना चाहिए। देखो अब देखो टू वन में हो नहीं सकता, थ्री वन में हो नहीं सकता, फोर वन में हो सकता है, क्योंकि फोर वन में अगर आप सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री, मतलब वन और फोर के लिए वैलिड है। फिर देखो फोर फाइव में नहीं हो सकता, फाइव सिक्स में नहीं हो सकता, सिक्स सेवन में नहीं हो सकता, सेवन एट में नहीं हो सकता, एट नाइन में नहीं हो सकता, ठीक है ना। लेकिन क्या हो सकता है, अब देखना ध्यान से समझना इसको, फोर सेवन में हो सकता, क्योंकि सेवन माइनस फोर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो हम एक ये लिख सकते, ठीक है ना, हमने वन से शुरू किया और थ्री थ्री का ले लिया, फिर आप टू से शुरू करो, प्लस थ्री करते जाओ, समझ आ रहा है ना। देखो हमने वन प्लस थ्री किया तो फोर, फोर प्लस थ्री किया तो सेवन, सेवन प्लस थ्री किया तो टेन होना चाहिए, जो एलिमेंट नहीं है इसलिए नेक्स्ट हमने लिखा नहीं। फिर ये और क्या होना चाहिए देखते जाना, बताइएगा, या फिर हम इसको और क्या लिख सकते हैं कि भाई ये इसको क्या होना चाहिए, एक्स वाई को देखना ध्यान से समझना, देखो एक्स वाई को एलिमेंट ऑफ ये वन फोर सेवन में से निकाल के आना चाहिए, ठीक है ना। अब इसमें से देखो, या फिर एक्स वाई को क्या होना पड़ेगा बताएँ, टू, तो टू प्लस थ्री कितना हो जाएगा बोलो, फाइव, और फाइव प्लस थ्री क्या हो जाएगा, एट, एट भी अवेलेबल है, और एट प्लस थ्री क्या होगा, इलेवन, वो अवेलेबल नहीं है, ठीक है ना। तो ये, ये आ गया। या फिर और क्या लिख सकते हैं, एक्स वाई को क्या होना चाहिए भाई, एलिमेंट ऑफ, अब देखो वन से शुरू करके देख लिया था हमने, टू से देख लिया, अब थ्री, तो थ्री प्लस थ्री क्या हो जाएगा, देखें थ्री प्लस थ्री क्या आएगा, सिक्स, और सिक्स प्लस थ्री क्या होगा, नाइन, और नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व, जो आउट ऑफ द सेट हो जाएगा। मतलब हम लोग क्या लिख सकते हैं, three then six then nine, ठीक है। तो देखो according to relation one, according to relation one जो होना चाहिए था, एक्स वाई को इसका या इसका या यहां से निकालना पड़ेगा, ठीक है ना, मतलब इससे सबसेट्स बनाने पड़ेंगे हमें। यहां तक समझ आ रहा है, ठीक है ना। ये इसका सबसेट हो गया, ठीक है ना, या ये इसका सबसेट हो गया, या फिर ये इसका सबसेट हो गया, ठीक है ना। तो देखो इसका सबसेट होगा, सबसेट होने का मतलब इसमें से कोई भी दो निकालो, one four four seven seven one बन जाएगा, two five five eight eight two, या sorry two five five eight यहां से निकल जाएगा, दो निकाल सकते हैं हम लोग, लिख सकते हैं ना, ठीक है। तो देखो टू एट में भी करेंगे तो जो डिफरेंस आएगा सिक्स का होगा और वो थ्री का मल्टीपल होगा, थ्री सिक्स थ्री नाइन जो सिक्स का डिफरेंस है यहाँ पे क्या है, थ्री का डिफरेंस है। तो यहाँ तक सबके समझ आ रहा है, कोई डाउट है किसी को इसमें? नहीं। अब यहाँ पे देखो कि भाई are to क्या था, are to देखो element of one four seven, two five eight and three six nine, मतलब हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे, देखिएगा ध्यान से समझिएगा, और एक्स वाई क्या था, एलिमेंट ऑफ आर वन था, लिख सकते हैं ना? कोई डाउट है किसी को इसमें? अब देखो यहाँ पे ये गिवन है, मतलब आप यहाँ से देखोगे तो ये क्लियर हो गया कि जो R1 है, देखिएगा वो क्या हो गया, सबसेट ऑफ R2 हो गया। लिख सकते? क्यों? देखना R1 के लिए आपने लिखा था XY, ठीक है ना, यहाँ तक समझ आ रहा है। अब देखो ये XY जो एलिमेंट हमने लिया था वो R2 में भी देखे तो सेम सबसेट के लिए आ रहा था, one two one four seven आ गया था, टू फाइव एट आया था और थ्री सिक्स नाइन आया था, ठीक है ना। तो उसके अकॉर्डिंग अब लिख लें तो R1 क्या हो गया, element of, R1 is the subset of R2, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए, नोट कर लिया आपने। अब देखो हम लोग ए बी दो एलिमेंट एज्यूम कर लेते हैं, ठीक है ना, ए बी दो एलिमेंट एज्यूम कर लेते हैं सपोज करो R2 के लिए, ठीक है ना। तो अब देखो R2 के लिए हो गया। अब R2 कैसा डिफाइन किया हुआ था, वो इस तरह से डिफाइन किया हुआ था कि भाई ए बी जो भी होना चाहिए वो इसका भी होना चाहिए सबसेट, या इसका होना चाहिए, या फिर इसका होना चाहिए। तो अगर हम यहाँ से देखेंगे तो क्लियरली दिख रहा है कि A minus B is divisible by A minus B is divisible by 3, ठीक है ना। तो A minus B is divisible by 3, it means कि ए बी जो है वो आर का भी एलिमेंट है, ठीक है ना। ए बी जो है वो क्या हो गया, आर वन का भी एलिमेंट हो गया। और ए बी क्या था, हमने एज्यूम क्या किया था, are to का। It means क्या हो गया, ये दोनों इक्वल हो गए। It means आप कह सकते कि जो ए बी हमने लिखा हुआ था ये are to का है, है ना, और यही क्या हो गया, आर वन का भी है। It means कि R two is the subset of R one, तो ये भी प्रूव हो गया। और यहाँ से क्या था, R one is the subset of, first case से क्या निकाला था, R one subset of R two, it means कि क्या प्रूफ हो गया, R one equals to R two. लिख सकते हैं, ठीक है ना। कोई डाउट है किसी को इसमें? नहीं, फटाफट नोट करिए, फिर आगे चलते हैं हम लोग।